जारखन में चुनाव की घोशना के साथ ही राज्यमेर राजिनीती हल चल तेज हो गई है। जारखन महरास्ट्र एक साथ हो रहा है। यह बताने को काफी है कि किसके शारे पर चुनाव आयोग काम कर रही है। उन्होंने 2005 में आई फिल्म बंटी और बबली को याद दिलाते हुए दोनों ने ताज महल को बेचा था। वैसे ही वर्तमान में बंटी और बबली यानि तंत्र और जमुहूरियत को बेचने में लगे हैं। बीच से ही पहले तो उस पे वेश्विक महामारी का एक पड़ावा आया एक रोक लगा जब उसको हम लोगों ने पार किया तो सरकार गिराने का शर्डियंत ररचने का के इंद्री अजिंसियों को यहाँ पर सक्रिये करके राज सरकार के कामकाज में रोड़े अटकाने का वो एक दोड़ चला हुआ। इस बार हर्याना का चुनाओ अकेला हुआ। आप सब को याद होगा कि आज लगबग आठ नौ दिन बिर्ग बिलांसवा चुनाओ के बाद नतिजे आने के बाद ना बिलांसवा का गठन हो पाया ना नई सरकार का गठन हो पाया। लेगिन 26 नवंबर आपको महराश विदानसवा का कारेकाल को समाप्त होना है उसके पूर गठन होना है। हमारा पांच जनवरी को है मैंने पहले भी कहा था। तो इसने दोनों को क्लब कर दिया गया। यह आशंका हम लोगों को थी और मैंने मानियक मुख्य चुनावायों कि जब यहां पर आये थे उनको कहा था कि आप ऐसा ही करने जाए। और आप से भी बात करते हुए हमने कहा था कि भाई दखिएगा दो चुनाओ होगा। और 24 तरिक तक रजल्ट आ जागा। कि अब मैं भी भाजपा को पढ़ने लगा हूँ भाजपा को समझने लगा हूँ। 2005 में एक फिल्म आई थी। फिल्म का नाम था बंटी और बबली। वो बंटी बबली फिल्म में दोनों के कारामात से उन्होंने ताजमहल तक को बेच दिया था। और भाजपा और ECI नया बंटी और बबली है। अब ये पूरे जमोरियत को बेच दे रहें। लोकतंत्र को बेच दे रहें। मैंने उस समय जो आशंका जताया था। कि ये बंटी बबली का खेल होना ही था। ये लोकसवा में भी हुआ। ये हर्याना विधान सवा में भी हुआ। अब ये दोहराने का प्रयास चार्खन में होने जा रहा। प्रदान मंत्रे जी ग्रेया मंत्रे जी पूरे चुनाव को प्रभाविट करेंगे। और केवल उसका दायरा हजारी बाग नहीं रहेगा। उदर कुडरमा भी रहेगा। इदर गिरिटी भी रहेगा। आप रामगड में ख़ड़ा होकर राथी को प्रभाविट करेंगे। काके को प्रभाविट करेंगे। कि बढ़का गाउं को प्रभावित करेंगे क्योंकि पत्रातु तक कि सीमावर्ति तक इधर काके है इधर रामगर खेल वहां छुपा है